हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज की यह वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि आज हम the Hitchhikers guide to galaxy, जो कि डगलस एडम के द्वारा लिखी गई है, वो पढ़ने वाले हैं। तो दोस्तों, बिना देर किए हुए चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उम्मीद है आपको यह वीडियो अच्छी तरह से समझ में आ जाएगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, स्टोरी की शुरुआत होती है इस नोवेल के प्रोटागोनिस्ट आर्थर डेंट से, जो सुबह जागता है तो देखता है कि उसके घर के पास बुलडोजर लगा हुआ है, जो उसके घर को गिराने के लिए आया हुआ था। आर्थर डेंट कुछ समझ नहीं पाता है कि आखिर उसके घर को गिराया क्यों जा रहा है। तो उसे पता चलता है कि उसके घर के पास से हाईवे क्रॉस किया जा रहा है और इसी कारण से उसके घर को गिराना पड़ेगा। वह उस बुलडोजर के सामने लेट जाता है। तभी उसका दोस्त फोर्ड परफेक्ट, फोर्ड परफेक्ट दोस्तों एक एलियन रहता है जो अर्थ पर रिसर्च करने के लिए आया हुआ रहता है। वह पिछले पंद्रह सालों से धरती पर था। वह देखने में डरावना था, लेकिन धरती के लोगों को कभी कुछ नहीं करता था। तो आर्थर डेंट और फोर्ड परफेक्ट दोनों दोस्त थे, लेकिन आर्थर डेंट अभी तक नहीं जानता था कि फोर्ड परफेक्ट एक एलियन है जो कि बीटलग्वीज यानी अपने स्टार बीटलग्वीज से आया हुआ है। फोर्ड परफेक्ट उसे अच्छी तरह से समझाता है और उसे एक वाइन शॉप लेकर के जाता है, क्योंकि दोस्तों हम मनुष्य के पास पांच इंद्रियां होती है, लेकिन उस एलियन के पास सिक्स इंद्रियां थी, छः इंद्रियां थी। और इसी से वह पता कर लेता है कि एक एलियन का ग्रुप जिसका नाम है वोगन्स, वे लोग अर्थ पर अटैक करने वाले हैं और अर्थ पर अटैक करने का मतलब है पूरी दुनिया को तबाह कर देना। तो फोर्ड परफेक्ट को यह पता चल जाता है अपने सेंस के द्वारा, अपने इंद्रियों के द्वारा कि वोगन्स है, कि वोगन्स जो है वो धरती पर अटैक करने वाले हैं। और धरती पर अटैक इसलिए करना चाहते हैं क्योंकि वे स्पेस टू स्पेस एक सबवे बना रहे थे और सबवे बनाने के क्रम में बीच में अर्थ आ जा रहा था, तो इसीलिए वे धरती को वहाँ से साइड करना चाहते थे ताकि उस सबवे को बनाने में ज़्यादा दिक्कत ना हो। तो वाइन पीने के बाद फोर्ड परफेक्ट उसे अच्छी तरह से बता देता है आर्थर डेंट को कि मैं एक एलियन हूँ और मैं स्कॉलर का काम कर रहा हूँ, रिसर्चर का काम कर रहा हूँ और पिछले पंद्रह सालों से तुम्हारे साथ तुम्हारे दोस्त बन करके रह रहा हूँ। और दोस्तों वेगन्स लोग जो एलियन का ग्रुप था वे धरती पर अटैक करने आ रहे थे, तो उसका लीडर था वोगन्स जेल्ट, जो कि आदेश देता है कि धरती को डिस्ट्रॉय किया जाए। तो दोस्तों जैसे ही वेगन्स लोग अर्थ की ओर आते हैं डिस्ट्रॉय करने के लिए, वैसे ही चुपके से फोर्ड परफेक्ट और आर्थर डेंट उनके स्पेसशिप पर चढ़ जाते हैं। लेकिन वोगन्स लोग को पता चल जाता है कि उनके स्पेसशिप में कुछ और लोग भी मौजूद हैं, तो जब उन्हें पता चलता है कि फोर्ड परफेक्ट और ऑर्थर डेंट हैं तो वो उन दोनों को स्पेसशिप में ही छोड़ देते हैं। उन्हें स्पेस से निकाल उन्हें अपने स्पेसशिप से निकाल करके और स्पेस में छोड़ देते हैं और वे लोग आगे बढ़ जाते हैं। इसी बीच जब धरती डिस्ट्रॉय होने वाली थी तो उससे पहले एक जोफोर्ड बिबली ब्रोक्स नाम का एक और एलियन था, जो कि पूरे गैलेक्सी के जितने भी एलियन थे उन सब का प्रेसिडेंट था, जोफर्ड बिबली ब्रोक्स। तो वह भी धरती पर आया हुआ था और उसे ट्रिलियन नाम की एक लड़की से प्यार हो गया था, लेकिन वह जानता था कि धरती डिस्ट्रॉय होने वाली है तो ट्रिलियन भी मर जाएगी, इसीलिए वह उसे अपने साथ अपने स्टार ले गया था एक स्पेसशिप में, और उस स्पेसशिप का नाम था द हार्ट ऑफ गोल्ड. तो द हार्ट ऑफ गोल्ड नाम के स्पेसशिप में जॉफर्ट और बिबली ब्रोक्स स्पेस की तरफ निकल जाते हैं। तभी वे लोग देखते हैं कि आर्थर डेंट और फोर्ड परफेक्ट स्पेस में पड़े हुए हैं, तो वो उन दोनों को लिफ्ट दे देता है। दोस्तों, इसके बाद एक और कैरेक्टर्स के बारे में हम बात करें तो उसका नाम है मार्विन। मार्विन एक्चुअली एक रोबोट रहता है जो कि ह्यूमन बीइंग के शेप का होता है और वह रोबोट जैफोर्ट का होता है। तो दोस्तों, इस प्रकार से जैफोर्ट, मार्विन और ट्रिलियन तीनों द हार्ट ऑफ गोल्ड नाम के एक स्पेसशिप में, एक्चुअली वह स्पेसशिप चोरी किया हुआ रहता है, तो द हार्ट ऑफ गोल्ड नाम के स्पेसशिप में बैठ करके और आर्थर डेंट और फोर्ड परफेक्ट को लिफ्ट दे देते हैं। दोस्तों, इसके बाद एक और प्लैनेट का नाम आता है जिसका नाम है मार्गार्थिया। स्क्रीन पर आप उसका स्पेलिंग देख सकते हैं। तो मार्गार्थिया नाम के एक और प्लेनेट होता है। जैसा कहा जाता है उस प्लेनेट के बारे में कि इस यूनिवर्स के जितने भी प्लेनेट हैं उन सब का निर्माण मार्गार्थिया ने ही किया है। वहाँ के लोग जितने भी मार्गाथियन लोग हैं वे इतने हाईटेक हैं कि वे या वे इतने मतलब प्रबल हैं, वे इतने सक्षम हैं कि वे दुनिया के जितने भी गैलेक्सीज हैं या जितने भी प्लैनेट हैं उन सभी लोगों के लिए वे स्पेसशिप बनाने का काम करते हैं। लेकिन पिछले बहुत सालों से मार्गार्थिया कहीं गुम सा हो गया है, तो इसीलिए जाफर्ड बिबली ब्रोक्स उस मार्गाथिया को ढूंढने का प्रयास करता है और साथ साथ में Arthur Dent, Ford Prefect, Trillian और मार्विन ये सब उसके साथ हो जाते हैं। वे सब मार्गाथिया के साइड निकल जाते हैं मार्गाथिया को ढूंढने के लिए।
लेकिन दोस्तों, मैं आप लोगों को एक बात बता दूँ कि मार्गाथियन पीपल जितने भी थे, मार्गाथियन लोग जितने भी थे, वो सब वोगन्स के खिलाफ थे। वोगन्स यानी जो धरती को डिस्ट्रॉय करना चाहते थे, उन सब के खिलाफ थे मार्गाथियन लोग। अब इन दोनों के बीच दुश्मनी क्यों थी वो जानिए। वोगन्स लोग एक हाईवे का निर्माण कर रहे थे गैलेक्सी टू गैलेक्सी, एक गैलेक्सी से दूसरे गैलेक्सी में हाईवे का निर्माण कर रहे थे और इस बीच अर्थ आ जा रहा था, तो अर्थ को डिस्ट्रॉय करना ज़रूरी था, तो इसीलिए वे अर्थ को डिस्ट्रॉय करना चाहते थे वेगन्स लोग। लेकिन मार्गाथियन लोग थे, उन्होंने एक सुपर कंप्यूटर बनाया था जिसका नाम था द डीप थॉट, और इस सुपर कंप्यूटर में बयालीस क्वेश्चन और 42 आंसर्स, मतलब बयालीस क्वेश्चन और बयालीस आंसर थे। लेकिन किसी कारणवश बयालीस नंबर क्वेश्चन डिलीट हो जाता है। अब बयालीस नंबर क्वेश्चन डिलीट हो जाता है तो उसे फिर से रिकवर करने के लिए एक और सुपर कंप्यूटर बनाते हैं जिसका नाम रहता है द अर्थ. और वह 42 नंबर क्वेश्चन इतना इम्पोर्टेंट था जिससे वह जान सकते थे कुछ क्वेश्चंस का आंसर, जैसे व्हाट इज़ लाइफ, या फिर मतलब जो 42 नंबर का जो क्वेश्चन था ना, वो पूरी तरह से अर्थ के लोगों पर बेस्ड था, अर्थ के लोगों के बारे में बता रहा था, और वही क्वेश्चन उन लोग रिकवर करना चाहते थे। लेकिन वो क्वेश्चन तो एक उन्हें अर्थ से ही प्राप्त हो सकता था और वेगन्स लोग उस अर्थ को डिस्ट्रॉय करना चाहते थे, तो इसीलिए मार्गाथियन और वोगन्स के बीच दुश्मनी थी। तो दोस्तों, इसके बाद हम स्टोरी में आगे बढ़ते हैं। जाफर्ड विबली ब्रोक्स जो है वो अपने स्पेसशिप में पांचों को लेकर के, Ford Prefect, Arthur Dent, Trillian और मार्विन को लेकर के मार्गाथिया के साइड देखता है, मार्गाथिया साइड जाने लगता है। लेकिन मार्गाथियन लोग उनके स्पेसशिप पर हमला कर देते हैं अपने हाईटेक मिसाइल से या फिर जो भी उनके पास वेपन्स थे उन सबसे वे उनके स्पेसशिप पर हमला कर देते हैं। लेकिन किसी प्रकार से बचा करके जाफर जो है वो अपने स्पेसशिप को मार्गाथिया पर लैंड करा देता है। इसके बाद वे लोग मार्गाथिया साइड स्पेसशिप से उतर करके और मार्गाथिया के अंदर चले जाते हैं। लेकिन आर्थर डेंट जो कि एक इंसान रहता है, वह एक आदमी से मिलता है, आदमी से नहीं मिलता है, एक मार्गाथियन पीपल से मिलता है जिसका नाम रहता है स्लैटी बर्ट फर्स्ट। स्लैटी बर्ट फर्स्ट जो है वो मार्गाथिया का एक सिटीजन है, तो वह से आर्थर डेंट की मुलाकात हो जाती है।
और स्लैटीवर्ट फर्स्ट आर्थर डेंट को बताता है कि मार्गाथिया कहीं गुम नहीं हुआ है, एक्चुअली वह अपने इकोनॉमिक संकट से जूझ रहा है जिससे वह रिकवरी पाने की कोशिश कर रहा है। इन दोनों के बीच हुई बातों में पता चल जाता है कि आर्थर डेंट एक इंसान है जो कि अर्थ से आया हुआ है। इन सब की, इन दोनों के बीच हो रहे जितने भी डिस्कशंस हैं वो वहीं के दो माइस यानी दो चूहे सुन रहे थे। अब उन लोगों को पता चल जाता है कि मार्गाथिया पर एक ह्यूमन बीइंग आया हुआ है, एक मानव आया हुआ है और इसी से उस 42 नंबर क्वेश्चन का मतलब सॉल्यूशन हो सकता है। इसीलिए वो लोग आर्थर डेंट को पकड़ने दौड़ते हैं। आर्थर डेंट वहाँ से भागने लगता है और भागते भागते अपने ग्रुप के पास पहुँच जाता है, जोफट के जोफट के पास। अब जोफट भी समझ जाता है कि यहाँ पर रहना उन लोगों के लिए खतरे से खाली नहीं है, इसलिए वे जल्दी से अपने स्पेसशिप में बैठ जाते हैं किसी प्रकार से जान बचाते हुए और वहाँ से निकल जाते हैं। वहाँ से निकलने के बाद वे लोग यूनिवर्स के एंड में एक रेस्टोरेंट पर पहुँचते हैं और इस नॉवेल का फर्स्ट पार्ट यहीं पे एंड हो जाता है। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको यह स्टोरी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना नहीं भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट स्टोरी में।